नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट latest news मिलती रहती है। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं ऑटो सेक्टर से रिलेटेड एक कंपनी की, जिसने हाल ही के एक से डेढ़ महीने में अच्छे रिटर्न्स दे दिए हैं। काफी नीचे चला गया था शेयर और ऑलरेडी काफी टाइम से बेयरिश था, पर वहां पर अब एक अच्छा मोमेंटम दिखा है। तो इन्वेस्टर्स जानना चाह रहे होंगे तेजी कहां तक चलेगी, कि long term prospectus, long term goals हम क्या देख सकते हैं और किन नंबर्स पर हमें ध्यान देना चाहिए। तो शेयर का नाम है दोस्तों अशोक लेलैंड, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूंगा, जो लोग नए हैं चैनल पर वो सब्सक्राइब कर लें, आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज और एनालिसिस मिलता रहेगा। चलिए शुरू करते हैं। तो अशोक लेलैंड का ट्रेड देखेंगे पहले हम। आज देखिए, आज शेयर में मजबूती थी और बल्कि आज ही नहीं, अगर मैं लास्ट फाइव डेज लगाऊं तो आप देख रहे हैं क्या शानदार ऊपर की तरफ चला है शेयर। सत्तर रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और हाई बना के आया तकरीबन 82.80, लगभग 83 रुपीज का। तो दो दिन के अंदर 20% की तेजी आ गई है शेयर में, और वो रीजन है दोस्तों एक न्यूज की वजह से, अभी वो डिस्कस करेंगे हम। पहले लॉन्ग टर्म का चार्ट देखें अगर एक साल का, तो आप देखिए अपने पुराने लेवल के बहुत करीब चल रहा है अभी शेयर। अगर 24 फरवरी 2020 को 85 के आसपास का हाई बनाया था, अब वो लेवल के आसपास चल रहा है शेयर। वहीं अगर पाँच साल का चार्ट लगाएं तो आप देखिए अभी कितनी रिकवरी बाकी है। और मेन चीज जो हमें डिस्कस करनी है और यहीं से हमें पता लगेगा आगे हमें बाई करना चाहिए नहीं, कि ये जो गिरावट आई है ये क्यों आ रही है, ये गिरावट क्या पूरे ऑटो सेक्टर में मंदी है या अशोक लेलैंड में कुछ प्रॉब्लम आ रही है कहीं पे, तो वो डिस्कस करेंगे हम। काफी कुछ मिला है। तो सबसे पहले हम न्यूज डिस्कस कर लेते हैं, ब्रीफ ओवरव्यू लेंगे जिसकी वजह से इसमें तेजी आ रही है कि 17 सितंबर को यानी कल ही अशोक लेलैंड को एक बड़ा ऑर्डर मिला है लॉजिस्टिक स्टार्टअप कंपनी से प्रोक्योर बॉक्स। तो कंपनी का ऑर्डर मिला है कि 1400 आईसीवीज प्रोवाइड करने हैं अशोक लेलैंड को, ताकि फ्यूल डिस्ट्रीब्यूशन कर सके वो कंपनी 750 डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ देख सकते हैं जहां पर आपको मंदी दिखाई दे रही है ऑटो सेक्टर में, सेल्स नहीं हो रही, वहां पर इतना बड़ा अगर सेल्स का नंबर, बिकवाली का नंबर सामने आ जाए तो जरूर एक पॉजिटिव सेंटीमेंट बनता है मार्केट में। और ये अगले पाँच से छह महीने में एग्जीक्यूट किया जाएगा ऑर्डर। तो उम्मीद है कि धीरे धीरे सेल्स आगे बढ़ेंगी। तो अब चार्ट देखा जाए अशोक लेलैंड का, तो चार्ट क्या बताते हैं हमें, आप देखिए शानदार बुलिश मोमेंटम देखने को मिला है। हमने देखा अभी सत्तर रुपए से सीधा हाई दिख रहा है 83.30 का। तो यहाँ पर स्टॉक ने अगर हम ट्रेड देखें तो देखिए जो अपर मूवमेंट चल रहा था, यहाँ पर एक शानदार रेजिस्टेंस बनाकर रखी थी, दो से तीन बार टेस्ट किया और इस बार वो रेजिस्टेंस के ऊपर निकल गया था लगभग अगस्त में जब सेल्स के नंबर आए थे उसके बाद। और वहां पर अब उसी रेजिस्टेंस को एक सपोर्ट की तरह लेकर ये स्टॉक ऊपर चला है। तो आप देख सकते हैं काफी दिनों से सिर्फ ग्रीन कैंडल्स हैं और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक किया अभी स्टॉक में। अगर थोड़ा पीछे जाएंगे तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा जनवरी से फरवरी में इस लेवल को स्टॉक ने एक सपोर्ट की तरह यूज किया था। देख सकते हैं आप तीन से चार बार सपोर्ट की तरह यूज किया था और फिर कोविड क्राइसिस आ गया था, वहां पर सभी शेयर गिर गए थे और वैसा ही अशोक लेलैंड भी गिर गया था। पर ये जो ब्रेकआउट आया इंपॉर्टेंट इसलिए कि एक पुराने सपोर्ट को जो अभी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था, आप देख सकते हैं लगभग अगस्त के एंड में तो उसको ब्रेक किया स्टॉक में। तो पहला टारगेट क्या होगा? पहला टारगेट तो दोस्तों हमें साफ दिख रहा है जो हाई था फरवरी लेवल में 87.15 का। अभी आपको यही टारगेट रखना चाहिए, इससे ऊपर नहीं रखना चाहिए। और वो क्यों, वो आपको स्टॉक के फंडामेंटल में पता लगेगा, जैसे अब हम डिस्कस करेंगे। इस चार्ट को अगर मैं जूम आउट कर दूं तो आप देखेंगे इस लेवल के बाद जो अगला टारगेट आता है ऊपर वो लगभग 98.5 सौ रुपए के आसपास का टारगेट आता है। तो अभी उतने हाई लेवल्स नहीं रखने चाहिए अभी फिलहाल, क्योंकि तेजी काफी ज्यादा आ चुकी है, एक बार भी करेक्शन नहीं आया है पिछले एक हफ्ते में, और यहाँ पर 87 के टारगेट की तरफ बढ़ रहा है अभी स्टॉक। तो अगर मार्केट बुलिश रहता है अगले हफ्ते ऑटो सेक्टर में थोड़ी भी तेजी रहती है तो ये टारगेट तो अचीव हो जाएगा। पर यहाँ से अब आगे क्या करना है, तो चलिए उसके लिए फंडामेंटल्स देखते हैं स्टॉक के। तो यहाँ हम देखते हैं मार्केट शेयर क्या है कंपनी का। तो medium and heavy passenger carrier vehicles में 41.2% का मार्केट शेयर है सिर्फ अशोक लेलैंड का, तो मेजोरिटी मार्केट शेयर है इस सेगमेंट में। वहीं LCVs light commercial vehicles 67% market share है। तो आप देख सकते हैं सर्विस मार्केट शेयर काफी ज्यादा है और यहीं से उम्मीद है कि तेजी आएगी। और वहीं पर medium and heavy goods carrier में 33% मार्केट शेयर है और स्कूल बस के एरिया में 22% का मार्केट शेयर है। रेवेन्यू की बात की जाए तो कमर्शियल व्हीकल से सबसे ज्यादा रेवेन्यू आता है 88.48% का, और वहीं पर बाकी छोटे मोटे बिजनेस इंजन और स्पेयर पार्ट्स जो इन व्हीकल से इंक्लूडेड है, इसलिए अगर इनमें तेजी मिलेगी तो आपको बाकी सब में भी तेजी मिल जाएगी। तो मेजोरिटी कमर्शियल व्हीकल से ही रेवेन्यू आता है। और डोमेस्टिक में आप देखिए 90% है, 90.8%, और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड यानी विदेश में भी 9.2% रेवेन्यू आता है इनका। तो ये ऑटो सेल्स नंबर दे रखे हैं, उसके लिए मैं आपको कंपनी के सीधा उसी पर ले आता हूँ जो कंपनी ने सर्कुलर रिलीज किया था। तो आप देखिए कि अब तेजी हमें आगे क्यों नहीं सोचनी चाहिए फिलहाल के लिए, क्योंकि देख सकते हैं आप कि medium and heavy commercial vehicles में 2222 सेल्स रही है और वहीं पर 4584 थी लास्ट ईयर इसी टाइम, 52% का डिक्रीज। ये सिर्फ डोमेस्टिक का सेगमेंट है। एलसीवीज को मिला है आप, एलसीवीज में देखिए 3602 सेल्स रही है जो 3711 थी लास्ट ईयर, तो सिर्फ 3% का डिक्रीज। तो यहाँ पर हमें एक शानदार रिकवरी देखने को मिल रही है। और वहीं पर हमें बस और ट्रक के बिजनेस में अभी रिकवरी देखनी बाकी है। यहाँ पर बसेस के बिजनेस में बहुत कम रिकवरी हुई है। आप जानते हैं स्कूल क्लोज्ड है अभी, तो नई बसेस की जरूरत नहीं पड़ती स्कूल को, और वैसे ही आपको असर देखने को मिल रहा है बस की सेल्स पे। और एक्सपोर्ट्स को अगर हम मिला लें तब भी आप देखेंगे 6325 है नंबर जो 9230 था, तो 31% की डिक्रीज अभी भी है। तो इंक्रीज तो हो नहीं रहा है बल्कि डाउन ही जा रही है व्हीकल सेल्स अगर ओवरऑल कंपेयर करें तो। हालांकि मंथ ऑन मंथ जरूर इंक्रीज हुई है, पर यहाँ से दिसंबर 2020 तक उम्मीद है कि चीजें नॉर्मल हो जाएंगी।
तो चलिए अब मैं आपको बैलेंस शीट दिखाता हूँ कंपनी की। तो चलिए बैलेंस शीट देखते हैं हम कंपनी की। तो कंपनी के पास नॉन करंट एसेट्स है लगभग 10,701 करोड़ के और वहीं पर कैपिटल वर्किंग प्रोग्रेस है 594 करोड़ का। एसेट्स अंडर डेवलपमेंट है 173 करोड़ के और वहीं पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है 2720 करोड़ के और करंट एसेट्स आते हैं 5423 करोड़। तो लाइबिलिटीज आ जाती हैं 16,390 करोड़ की। तो यहाँ पर लाइबिलिटीज में हमें एक डिक्रीज देखने को मिल रहा है अगर हम लास्ट ईयर से कंपेयर करें तो 2019 से। अब सेल्स की बात करते हैं, यहाँ पर आपको पता लग जाए कि स्टॉक के मैट्रिक्स कम क्यों हो रहे हैं, स्टॉक एकदम से डेढ़ सौ से लगातार नीचे क्यों आ रहा था। तो यहाँ सेल्स देखिए लगातार इंक्रीज हो रही है, 11,177 करोड़ थी मार्च में 2011 में और लगातार इंक्रीज होते होते 29,000 करोड़ हो गई थी 2019 मार्च में और मार्च 2020 में आप देखिए 17,468 करोड़। तो छोटी मोटी गिरावट नहीं है दोस्तों, छोटी मोटी होती है समझ में आ जाता है कि मार्च में जो लॉकडाउन हुआ था, जब लॉकडाउन की शुरुआत हुई थी उससे पहले से कुछ कमी आ रही थी, पर यहाँ आप देख सकते हैं लगभग लगभग 40 से 45 परसेंट की गिरावट है। तो यहाँ पर ढूंढने से पता लगा कि मार्च में, मार्च 2020 की बात कर रहा हूं मैं, जो लास्ट क्वार्टर था Q four F Y twenty, वहां पर 90% डिक्लाइन दिया था अशोक लेलैंड ने टोटल व्हीकल सेल्स में, जो 2179 यूनिट्स थी और कंपनी ने 2019 मार्च में 21,535 यूनिट्स की सेल की थी। तो आप देख सकते हैं सिर्फ 10% सेल्स बच गई थी अगर लास्ट ईयर से कंपेयर करें तो। और टोटल डोमेस्टिक व्हीकल सेल्स 1787 थी जो 20,521 थी उसी टाइम लास्ट ईयर में, यहाँ भी 91% का डिक्रीज। तो सभी सेगमेंट्स में, medium and heavy commercial segments में भी 90% का डिक्रीज आया है। तो यहाँ से क्वेश्चन उठता है कि सिर्फ अशोक लेलैंड में इतना डिक्रीज आता है, पूरा ऑटो सेक्टर ही डाउन था एफ वाई ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर एंडेड में। तो यहाँ पर एक और आर्टिकल आप देख सकते हैं कि मार्च में ऑटो सेल्स 45% ड्रॉप हुई थी। तो जब नंबर आए थे मार्च के, वहां पर ओवरऑल ऑटो सेल्स 45% डिक्रीज हुई थी। अशोक लेलैंड में फिर भी 90% डिक्रीज था क्योंकि कमर्शियल व्हीकल ज्यादा बनाता है, बाकी कंपनीज पर्सनल व्हीकल्स बनाती है, इसलिए वहां पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता लॉकडाउन से पहले। और वहीं F Y sales twenty sales तकरीबन 18% डाउन थी पूरे ऑटो सेक्टर की। तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 20 में कोई इंक्रीज नहीं हुआ, बल्कि 18% डिक्रीज हुआ था और यही रीजन है जिसकी वजह से अशोक लेलैंड भी उस चपेट में आ गया था। अब आगे नंबर्स देखे जाएं तो यहाँ आप देखिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स, एक और important number profit before tax आप देखिए 2497 लगभग 2500 करोड़ होता था मार्च 2019 में, जो सिर्फ 362 करोड़ रह गया था मार्च 2020 ईयर एंडेड में। तो यहाँ आप देख सकते हैं जैसे ही नंबर सामने आए, पूरे ईयर के नंबर ही डाउन जा रहे थे, तो लोगों का इंटरेस्ट कम होने लग गया स्टॉक में। और मैं आपको वापस स्टॉक का प्राइस दिखाना चाहूंगा। अगर हम लास्ट 5 ईयर्स का देखें तो आप देखिए कि 161 के हाई के बाद से लगातार डाउन होते होते 60 के प्राइस तक को छू गया था स्टॉक कोविड से पहले भी। कंपनी की सेल्स कम हो रही है और साथ में एक और बड़ी मार है उसके साथ साथ जिससे कंपनी को रिकवर करना है, तो उसके लिए मैं आपको कैश फ्लोज पर ले जाना चाहूंगा।
तो आप देखिए कंपनी कैश फ्लो 4354 करोड़ थी 2018 एंडेड में, जो नेगेटिव रही दो साल। और यहाँ का रीजन आप देख सकते हैं कि फाइनेंसिंग एक्टिविटी और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में बड़ा नेगेटिव नंबर है, यानी कंपनी इन्वेस्ट कर रही है आगे प्रोजेक्ट्स को बढ़ाने के लिए, तब इन्वेस्ट करेगी अपने प्रॉफिट्स को, तो वहां पर आपको नेगेटिव नंबर दिखेगा क्योंकि कंपनी आगे बिजनेस बढ़ाने के लिए खर्चा कर रही है। पर वहां पर एक मार्क क्या लगी कि कंपनी के सेल्स ही नहीं बढ़ी उस नंबर से, तो इसलिए आप देख सकते हैं इससे हमें आगे जो नंबर दिखाई दे रहे हैं आर ओ सी ई और आर ओ ई के, तो रिटर्न ऑन इक्विटी आप देखेंगे तो 27.14 थी 2019 में, पर अब 5.54 रह गए। तो इसका रीजन दोस्तों सिर्फ ये है कि कंपनी की अर्निंग बिफोर टैक्सेस कम हो गई है, क्योंकि आप आर ओ ई निकालें तो होता है earning before interest and taxes divide by assets minus liabilities. तो कंपनी के एसेट्स लाइबिलिटीज में इतना चेंज नहीं हुआ है, पर वहां पर अर्निंग ही हाफ हो गई है पूरे ईयर के लिए। तो नंबर आप देखेंगे 27.14 से 5.54% रह गया है। और आर ओ सी आप देखें 17.07% से 8.76, लगभग हाफ हो गया है। तो अब यहाँ से साफ बात है दोस्तों कि अभी जो मैंने आपको लेवल दिए, यहाँ आपने देखा 87 का लेवल, तो ये प्राइस अभी के लिए मेरा फुल एंड फाइनल टारगेट होता। तो उसके रीजन मैंने बताया कि कंपनी को अगर ऊपर की तरफ जाना है, 100 से ऊपर जाना है, 120 जाना है, पुराने लेवल्स पर जाना है, तो वहां पर ऑटो सेक्टर की रिकवरी के साथ साथ इस कंपनी को ज्यादा बड़ी रिकवरी दिखानी होगी। हमने अभी दिखाया, मैं आपको फिर दिखाता हूँ कि कंपनी के आर ओ सी ई और आर ओ ई नंबर काफी कम है। और वहीं पर एक और इंपॉर्टेंट नंबर, हाँ जी, डेप्ट टू इक्विटी रेशो। तो यहाँ आप देखिए डेप्ट टू इक्विटी रेशो है 2.86%। तो यहाँ पर हर एक डॉलर इक्विटी के लिए कंपनी को 2.86% डेप्ट है कंपनी की बैलेंस शीट में। तो ये काफी ज्यादा हाई नंबर है और लगातार इंक्रीज हुआ है आप देखिए पिछले 5 साल से। तो ये एक अच्छे संकेत नहीं है। तो मैंने आपको बताया दो रीजंस हैं, एक कंपनी की सेल्स डाउन हुई है और साथ में कंपनी के ऊपर डेप्ट जो है वो थोड़ा कम आना चाहिए, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो थोड़ी कम होनी चाहिए। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ दोस्तों, देखिए आपसे ऑनेस्ट ओपिनियन रखता हूँ मैं, जब कोई शेयर अच्छा लगता है तो उसको जरूर रिकमेंड करता हूँ, लेकिन जहां पर कुछ कमी होती है तो वो पॉइंट आउट जरूर करता हूँ मैं आपके लिए। तो यहाँ पर इन नंबर्स पर आप ध्यान दीजिए। और अभी जल्दी तो रिकवर होने नहीं, क्योंकि आप जानते हैं ऑलरेडी कोविड पेंडेमिक चल रहा है, लॉकडाउन कहीं खुल रहा है कहीं कम हो रहा है और लोगों पे ऑलरेडी इकोनॉमिक प्रेशर है, इसलिए ज्यादा बिकवाली नहीं दिख रही। हालांकि इंक्रीज हो रही है लगातार, पर फिर भी 2020 एंड तक का जो टाइम अनुमान लगाया जा रहा है जब तक चीजें नॉर्मल होगी। तो यहाँ पर अब आप आगे की सेल्स देखिए कैसे इंक्रीज होती है और अशोक लेलैंड क्या आगे प्रोजेक्ट लाता है, और साथ में जो बताया जा रहा है डिफेंस सेक्टर में हाथ दे सकता है अशोक लेलैंड, वहां पर कोई बड़ा प्रोजेक्ट मिलता है तो इसको बहुत हेल्प मिल सकती है। तो दोस्तों ये थी अशोक लेलैंड से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज और एनालिसिस। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।